Hello friends, welcome to Step Up IAS and here we are going to start our news analysis. तो आज fourth September है, जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उस पर बात करेंगे। सबसे पहले पर्सनल गाइडेंस की बात कर लेते हैं। इस प्रोग्राम में आपको आंसर राइटिंग की ट्रेनिंग दी जाती है बाय द एक्सपीरियंस्ड कोच, और ये बताया जाता है कि कैसे कम समय में हम अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। यानी आपकी जो सेल्फ स्टडी होती है उस पर टॉपिक को बाकायदा डिस्कस भी किया जाता है आपके साथ, और ऑनलाइन गाइडेंस के माध्यम से आपको ट्रेन करने की कोशिश की जाती है। साथ ही साथ ऑफलाइन का भी ऑप्शन अवेलेबल होता है, तो आप जिस भी प्रोग्राम में अपने आप को बेहतर समझते हैं आप अप्रोच कर सकते हैं। वन मोर थिंग, अगर आपको इस प्रोग्राम में जुड़ना है तो समय रहते ही आपको जुड़ना होगा ताकि आप रिजल्ट के लिए तैयार हो पाएँ। देखिए देखिए इस प्रोग्राम के माध्यम से आपके जो मेंटोर या कोच होते हैं वो आपको सुपरवाइज करने की कोशिश करते हैं, आपको निगरानी में रखने की कोशिश करते हैं कि आप ऐसे कोई भी गलतियां ना करें जो आपने पहले भी की हुई और उसकी वजह से पॉजिटिव रिजल्ट नहीं रहा। ठीक है, तो आप बाकी की डिटेल्स के लिए नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं। इसमें टेस्ट सीरीज़ भी इंक्लूड होता है और प्रीलिम्स का टेस्ट सीरीज़ शुरू होने वाला है कुछ ही दिन के बाद, तो आप हमें अप्रोच कर लें बाकी की डिटेल्स के लिए। और अब डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला न्यूज़ है East Asia summit economic ministers meeting. ये मीटिंग ऑर्गेनाइज की गई थी सिंगापुर में, इस वजह से ये न्यूज़ में है। ईस्ट एशिया समिट हुआ था और इसमें एशियान के जो टेन कंट्रीज़ हैं उन्होंने पार्टिसिपेट किया था और साथ ही साथ जो एट डायलॉग पार्टनर्स हैं उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया था। तो एशियान मेंबर कंट्रीज़ कौन कौन से हैं यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको देख सकते हैं। Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippine, Singapore, Thailand, Vietnam, ये एशियान कंट्रीज़ होते हैं। और इसके अलावा जो इनके डायलॉग पार्टनर्स हैं उनमें China, India, Japan, Republic of Korea, इसके अलावा न्यूजीलैंड और रशियन फेडरेशन के साथ यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका भी शामिल है। तो ये एक बहुत बड़ा सा ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें कि ऑलमोस्ट जितने भी मेजर कंट्रीज़ हैं वो शामिल हैं। तो याद रखना है कि ये समिट कहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया था और इसमें कौन-कौन से मेंबर हैं जो पार्टिसिपेट करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट न्यूज़ है प्रवाह। प्रवाह एक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है, याद रखिएगा। क्वेश्चन पूछा जा सकता है प्रीलिम्स में। प्रवाह क्या है? एक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है जिसको कि डेवलप किया है डिपार्टमेंट ऑफ ऑफिशियल लैंग्वेज ने। याद रखना है ये लैंग्वेज को इन्हांस करने के लिए, लैंग्वेज को सिखाने के लिए एक प्लेटफॉर्म है, ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है, जिसमें कि टोटल 16 इंडियन लैंग्वेजेस को सिखाया जा रहा है और उसमें इंग्लिश भी शामिल है। याद रखिएगा ये क्वेश्चन में बन सकता है, एक्सक्लूडिंग इंग्लिश आ सकता है, बट आपको याद रखना है कि 18 इंडियन लैंग्वेज में इंग्लिश को भी शामिल किया गया है जो इस प्लेटफॉर्म पर सिखाया जाए। व्यक्ति हिंदी को आसानी से सीख सकता है, चाहे उसका मदर टंग कोई और लैंग्वेज क्यों ना हो, वो इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से हिंदी को सीख सकते हैं। इसके अलावा एक सॉफ्टवेयर इसमें डिज़ाइन किया गया है कंठस्थ। याद रखिएगा एग्जाम में आता है अगर कि कंठस्थ क्या है, तो एक सॉफ्टवेयर है जिसको कि इसी डिपार्टमेंट ने, डिपार्टमेंट ऑफ ऑफिशियल लैंग्वेज ने ही डेवलप किया है। और इसके माध्यम से जो सॉफ्टवेयर है या जो प्लेटफॉर्म है इसके माध्यम से इंग्लिश टू हिंदी या हिंदी टू इंग्लिश चीज़ों को आसानी से ट्रांसलेट किया जा सकता है और सीखा जा सकता है बहुत ही सिंपल मैनर में।
दूसरी चीज़, अगर हम इस डिपार्टमेंट की बात करें, डिपार्टमेंट ऑफ ऑफिशियल लैंग्वेज की, तो ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में आता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, आप कंफ्यूज हो सकते हैं। याद रखना है कि department of official language ministry of home affairs के अंतर्गत आता है। And the union home minister has recently chaired the first review meeting of department of official language. तो अभी रिसेंटली, अ, इसकी मीटिंग भी कंडक्ट की गई है और ये प्लेटफॉर्म जो बना है प्रवाह, ये आपको याद रखना है। और ऐसा क्यों किया गया है? Because जो इश्यूज़ आते हैं हिंदी लैंग्वेज को लेकर के, जब ऑफिशियल वर्क में हिंदी लैंग्वेज को, अ, इनडायरेक्टली प्रमोट करने की कोशिश की जा रही है और उसमें आने वाले जितने भी इश्यूज़ हैं, प्रॉब्लम्स हैं, उसको कर्व करने के लिए इस प्लेटफॉर्म को लाया गया है। बैंक को लेके called India post payment bank, इसके कुछ फीचर्स हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं, आपको याद रखना है। पहली चीज़ की फाइनेंशियल इंक्लूजन को बढ़ाने के लिए या फिर बैंकिंग फैसिलिटी को अवेलेबल करने के लिए इस प्रोग्राम को लाया गया है, यानी इस पोस्ट पेमेंट बैंक को स्टैब्लिश किया गया है। और इसमें कुछ खास चीज़ें जो आपको याद रखनी है कि कौन-कौन से ऑप्शंस होते हैं कस्टमर्स के पास। एंड, uh, ये एक पूरे बैंक की तरह ही काम करता है, ठीक है। A customer can make deposits, customer जो है वो डिपॉजिट भी कर सकता है इस पेमेंट बैंक में, लेकिन अप टू 1 लाख रुपीज़ तक। अदरवाइज 1 लाख से ज़्यादा अगर पेमेंट होता है तो वो फिर सेविंग अकाउंट में कन्वर्ट हो जाता है। इसके अलावा इसके पास कौन-कौन सी फैसिलिटीज़ होती हैं, तो सारी फैसिलिटीज़ होती हैं जैसे कि remittance services, mobile payment, transfer, third party fund transfer, ये सारी चीज़ें इसमें अवेलेबल होती हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि जो पेमेंट बैंक्स होते हैं वो डेबिट कार्ड इशू कर सकते हैं। Debit card means nothing but the ATM, right? ATM को ही डेबिट कार्ड बोलते हैं। तो डेबिट कार्ड इशू कर सकता है ये पेमेंट बैंक, लेकिन क्रेडिट कार्ड नहीं इशू कर सकता, ठीक है। क्रेडिट का ऑप्शन उनके पास नहीं होता है। And it can not lend loan to the customer, और ये लोन भी कस्टमर को नहीं देता है। तो आप इन दोनों स्टेटमेंट को मैच कर सकते हैं कि अगर ये लोन प्रोवाइड नहीं करता है तो क्रेडिट कार्ड कैसे प्रोवाइड करेगा, राइट। तो ये कुछ फीचर्स हैं पेमेंट बैंक्स के, और आप आगे चल करके पेमेंट बैंक और स्मॉल फाइनेंसिंग बैंक के बीच में डिफरेंस भी पढ़ेंगे इकोनॉमिक्स में। तो पेमेंट बैंक का ये जो टर्म्स है ये क्लियर रहिएगा, इसमें क्या-क्या फैसिलिटीज़ होती हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है द अर्बन कम्यूट। एक रिपोर्ट आई है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये न्यूज़। इसमें आप इस डाटा को इस्तेमाल करें अपने आंसर्स को लिखने में। जब भी आप पॉल्यूशन कंट्रोल की बात करें कि स्टेट के क्या स्टेप्स रहे हैं पॉल्यूशन कंट्रोल करने में, तो अभी एक रिपोर्ट सामने आई है centre for science and environment, a new Delhi based think tank. ये सी एस ई जो है एक थिंक टैंक है और इन्होंने एक रिपोर्ट रिलीज़ किया है अभी द अर्बन कम्यूट के नाम से, ठीक है। और इन्होंने टोटल 14 सिटीज़ का सर्वे किया था। 14 सिटीज़ के नाम यहाँ पे लिखे हुए हैं, Delhi, मुंबई, कोलकाता, ये सारे सिटीज़ जो बिग मेगा सिटीज़ हैं वो सभी को इसमें शामिल किया गया था। और रिपोर्ट के अकॉर्डिंगली ये पाया गया कि जो भोपाल है वो इस, इन, इनके सर्वे में टॉप लिस्ट पर है, मतलब वहाँ पर एमिशंस होते हैं, एनर्जी का कंजम्पशन होता है, वो लोएस्ट है ओवरऑल जितने भी सिटीज़ हैं इनके अमंग में भोपाल में जो एमिशन है वो थोड़ा कम होता है, यानी कि वो थोड़ा ज़्यादा सुरक्षित है। इसके अलावा अगर हम Delhi की बात करें तो वहाँ की सिचुएशन बहुत वर्स है, जैसा कि हमने और भी कई रिपोर्ट्स को डिस्कस किया है। और यहाँ पे एमिशंस जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं, फ्यूल यूज़ बहुत ज़्यादा होता है, because यहाँ पे लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहते हैं। ज़्यादातर लोग अपनी गाड़ियों को लेकर के निकलते हैं ऑफिस के लिए, जॉब के लिए, और वो एक बहुत बड़ा रीज़न क्रिएट करता है फ्यूल कंजम्पशन का और साथ ही साथ पॉल्यूटेंट्स के एमिशन का। इसके अलावा कोलकाता एंड मुंबई का सर्वे किया गया जो कि एक मेगा सिटी है, तो ये पाया गया कि यहाँ पर थोड़ा कम एमिशन होता है, मतलब लीस्ट एमिशन होता है वहाँ पे, because वहाँ के जो लोग हैं वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट को ज़्यादा यूज़ करते हैं या फिर वो वॉकिंग पे ज़्यादा बेस्ड हैं, मतलब चाहे तो वो पैदल चलते हैं या फिर वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट को यूज़ करते हैं, प्राइवेट व्हीकल्स ज़्यादा यूज़ नहीं होता है वहाँ पे। इस वजह से जो फ्यूल का कंजम्पशन है वो कम होता है और एमिशंस कम होते हैं। And the reason attributed for this sheer number of the people, high volume of travel and personal vehicle and the long trip distance. तो ज़्यादा अगर पर्सनल व्हीकल्स वगैरह यूज़ होता है तो वो एक बहुत बड़ा रीज़न होता है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, इस रिपोर्ट में ये पाया गया कि जो ग्रीन हाउस गैस का एमिशन है उसको बढ़ाने में, यानी उसको इंक्रीज़ करने में सबसे ज़्यादा जो रोल है वो ट्रांसपोर्ट सेक्टर का है। याद रखिएगा, were the highest among all the sector. या आप लिख सकते हैं अगर आप ग्रीन हाउस गैस के बारे में लिख रहे हो, इसके कॉज के बारे में लिख रहे हो, तो एंथ्रोपोजेनिक रीजन में जो ट्रांसपोर्ट सेक्टर पे एमिशन है वो सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है ग्रीन हाउस गैस के एमिशन में। न्यूज़ है ओरांग नेशनल पार्क। तो पहली चीज़ याद रखनी है, ओरांग नेशनल पार्क कहाँ पर है, ये असम में सिचुएटेड है, याद रखिएगा। और इसको राजीव गांधी ओरांग नेशनल पार्क भी बोलते हैं। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ओरांग नेशनल पार्क कहाँ पर है आपको याद रखना है, असम में है। इसके अलावा ये जो नेशनल पार्क है यहाँ पे वन हॉर्न राइनोज पाए जाते हैं, पिग्मी हॉग, एलिफेंट के लिए भी ये जाना जाता है, ठीक है। इसके अलावा और भी कई सारे फैक्ट्स हैं इस नेशनल पार्क के जो इंपॉर्टेंट, जो भी इंपॉर्टेंट बातें हैं आपको उसको ध्यान में रखना है related to the Orang national park. Next news है कंजर्वेशन ऑफ वेस्टर्न घाट। वैसे हमने इसमें डिटेल पे बात की थी, बट अभी ये न्यूज़ में दोबारा से है because NGT ने काफ़ी सीरियसली लिया है अभी वेस्टर्न घाट के थ्रेट को, और जितने भी वेस्टर्न घाट स्टेट्स हैं, छः राज्य हैं टोटल जो वेस्टर्न घाट में आते हैं, और उसमें केरला भी है जिसको कि एनजीटी ने अपनी नज़र में लिया है कि यहाँ पे जो एनवायरमेंटल क्लियरेंस मिलते हैं उसको चेकआउट किया जाएगा, उसको थोड़ा कर्व किया जाएगा, ताकि जो ये इको सेंसिटिव एरिया में जो एडवर्स इम्पैक्ट आ रहा है अभी Environment पॉल्यूशन का या इन चीज़ों का, वो कम किया जाए, ठीक है। तो कई सारे डायरेक्शंस पेश किए हैं एनजीटी ने।
और इसी के दौरान गाडगिल कमेटी की बात की गई कि गाडगिल कमेटी को क्यों बनाया गया था। तो आपको याद होगा कि वेस्टर्न घाट के इकोलॉजी को जांचने के लिए, उसका पता लगाने के लिए एक western Ghat ecology expert panel बनाया गया था, जिनके हेड थे माधव गाडगिल, ठीक है। उन्हीं के अंडर में इस पूरी कमेटी का गठन किया गया था और इसमें जो वेस्टर्न घाट के ओवरऑल 1500 किलोमीटर तक का एरिया आता है उन सभी को शामिल किया गया था और कई सारे मेजर्स बताए थे गाडगिल जी ने। देखिए इनके क्या क्या रिकमेंडेशंस थे। पहला इन्होंने कहा था कि जितने भी जेनेटिकली मॉडिफाइड कल्टीवेशंस हैं इस एरिया में वो कंप्लीट बैन होना चाहिए, साथ ही साथ प्लास्टिक बैग का यूज़ नहीं होना चाहिए और अगले तीन सालों में पूरी तरीके से फेज़ आउट होना चाहिए प्लास्टिक बैग्स का। इसके अलावा कोई भी नया स्पेशल इकोनॉमिक जोन उस एरिया में अब अलाउ नहीं किया जाना चाहिए और जो लैंड्स होते हैं, जो पब्लिक लैंड्स हैं, उनको प्राइवेट लैंड्स में कन्वर्ट नहीं करने देना चाहिए ताकि वहाँ पर कोई और डेवलपमेंट ज़्यादा ना हो। इसके अलावा और भी कई सारे रिकमेंडेशंस इन्होंने दिए, बट प्रॉब्लम ये आई कि जितने भी राज्य हैं, छह राज्य, उन्होंने गाडगिल कमेटी के रिपोर्ट को मानने से इनकार कर दिया, राइट। और इसके बाद फिर दोबारा से कस्तूरी रंजन कमेटी को बिठाया गया ताकि जो कस्तूरी रंजन कमेटी है वो एग्जामिन कर सके कि गाडगिल कमेटी की रिपोर्ट में जो बातें कही गई वो किस हद तक प्रैक्टिकल है, क्योंकि जो बाकी के राज्य थे उन्होंने इसको इम्प्रैक्टिकल बोल करके मानने से इनकार कर दिया था, ठीक है। और उसके बाद कस्तूरी रंजन कमेटी जब बनाई गई तो उन्होंने बहुत सारे बदलाव किए, बहुत सारे डेफिनेशंस को चेंज किया, ठीक है। और ऐसा माना जाता है कि इन्होंने ओवरऑल 80 परसेंट, 81% तक के जो रिकमेंडेशंस थे उसके अगेंस्ट में बताया कि जितने भी रिकमेंडेशंस थे गाडगिल जी के वो बहुत फ्रूटफुल नहीं थे और 81% जो था वो उनके अगेंस्ट में गया, ठीक है। लेकिन इनके अलावा इन्होंने भी बहुत सारे और रिकमेंडेशंस दिए थे कि कैसे उस एरिया को बचाया जाना चाहिए। इन्होंने कल्चर को अलग किया था और पे ह्यूमन हैबिटेशन है उसको अलग किया था और उसको प्रिजर्व और प्रोटेक्ट करने की बात कही थी कस्तूरी रंजन कमेटी। तो इसके बारे में अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं एक्सप्लेन पेज पर माधव गाडगिल कमेटी के रिपोर्ट को कि किस तरीके से उन्होंने वेस्टर्न घाट पे क्या मेजर्स लेने के लिए कहा था और उसके बाद किस तरीके से चीज़ें आगे बढ़ी हैं, तो आप उसको वहाँ से पढ़ सकते हैं। और नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं, वो है चाइना मालदीव फ्रेंडशिप ब्रिज। काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इस क्वेश्चन पूछा जा सकता है प्रीलिम्स में। वहाँ पे एक बहुत लंबा सा ब्रिज बनाया है, आप देख सकते हैं ये ब्रिज है जो मालदीव में माले और हुलहुले इन दोनों जगह को कनेक्ट करेगा, ठीक है। तो माले जो है वो कैपिटल है मालदीव का और हुलहुले में इंटरनेशनल एयरपोर्ट है और इस दोनों जगह को जोड़ा गया है इस दो किलोमीटर के ब्रिज से। तो इस ब्रिज के बनने के बाद जो टूरिस्ट हैं उनके लिए भी और लोकल्स के लिए भी काफ़ी ज़्यादा ईजी हो गया वहाँ पे मूव करना, जिसमें कि समय भी कम लगेगा और थोड़ी सिक्योरिटी भी ज़्यादा होगी, ठीक है। तो याद रखना है कि चाइना ने इस ब्रिज को बनाया है, चाइना मालदीव फ्रेंडशिप ब्रिज को। तो आप इसको अपने मेंस के आंसर में भी लिख सकते हैं क्योंकि हम मालदीव को लेकर के डिस्कशन करते रहते हैं और क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है किस तरीके से चाइना एक थ्रेट क्रिएट कर रहा है इंडिया को मालदीव में बहुत डेवलपमेंट करके, ठीक है। तो आप वहाँ पे इस चीज़ को लिख सकते हैं। और अब नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं, रक्सौल काठमांडू रेलवे लाइन। रक्सौल एक जगह है जो कि बिहार में आता है, ठीक है। आप इसका लोकेशन देख लीजिए, जैसे रक्सौल ये बिहार में है और काठमांडू जो कि नेपाल में है। अभी ऑलरेडी जो सिचुएशन है वो ये है, यानी कि एग्जिस्टिंग सिचुएशन ये है और प्रपोज्ड है पूरा यहाँ तक, यानी रक्सौल से लेकर के काठमांडू को जोड़ने की बात की गई है। और इसमें इंडिया नेपाल ने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को साइन किया है। इसी साल अप्रैल में इसको अनाउंस किया गया था। तो क्वेश्चन पूछा सकता है प्रीलिम्स में, इसको याद रखना है आपको। Raxaul Kathmandu railway line India और नेपाल के बीच में है, ठीक है। And Raxaul is in the Bihar state. और अब आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। अंक्लॉज को लेकर के क्वेश्चन है, थ्री स्टेटमेंट गिवन है, आपको बताना है कि सही स्टेटमेंट कौन-कौन से हैं और आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। अंक्लॉज के बारे में हमने कल बात भी किया था। तो कल के क्वेश्चन का आंसर है जिसमें मुकुर्थी नेशनल पार्क के बारे में पूछा गया था, आप लोगों ने बिल्कुल सही आंसर बताया है। ये तमिलनाडु में सिचुएटेड है, ठीक है। So thank you, thank you for being with me here watching this discussion. Please subscribe this channel, please like it and please share as much as you can. So thank you for watching this discussion. Thanks a lot.